और देखिए इसी बीच में तस्वीरें आ रही हैं, जिन दो आरोपियों का एनकाउंटर हुआ है, पैर में गोली लगी है उनके, नेपाल सीमा से भागने की फिराक में थे, ऐसा एडीजी लॉ एंड ऑर्डर की तरफ से कंफर्म किया गया है, उनकी तरफ से इस बात की पुष्टि कर दी गई है। और वहीं पर क्योंकि दोनों तरफ से गोलियां चली, इसी बीच में बहराइच में जिन पांच आरोपियों को गिरफ्तार करने की बात पुलिस की तरफ से अभी की जा रही है, उसमें दो आरोपियों के पैर में गोली लगी है। ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस वक्त आपके सामने है। बहराइच मामले में आरोपी दोनों, दोनों के पैरों में गोली लगी है। एनकाउंटर के दौरान आरोपी सरफराज के पैर में गोली लगी। नेपाल सीमा के पास यह एनकाउंटर हुआ है और पुलिस की तरफ से दावा किया जा रहा है जो दूसरा आरोपी है फहीम इस वक्त आपको नजर आ रहा है, उसके भी पैर में गोली लगी है। अब तक कुल मिलाकर पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है, जिसमें ये दोनों भी शामिल हैं और नेपाल से भागने की फिराक में ये दोनों आरोपी थे, जिस दौरान दोनों तरफ से गोलियां चली। एडीजी लॉ एंड ऑर्डर की तरफ से यह कंफर्म किया गया है कि पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है और दोनों ही तरफ से क्योंकि गोलियां चली थी, ऐसे में एनकाउंटर हुआ और एनकाउंटर के दौरान दोनों के पैर में गोली लगी है। ये सबसे पहली तस्वीर है एनकाउंटर के बाद आरोपियों की, आपको Bharat 24 पर एक्सक्लूसिव इस वक्त नजर आ रही है। अब तक जो पांच नामजद आरोपी हैं उनकी गिरफ्तारी हो चुकी है, एक को दाएं एक को बाएं पैर में गोली लगी है। दोनों तस्वीरें इस वक्त आपके सामने हैं। बहराइच हिंसा मामले से जुड़ी हुई ये खबर लगातार, क्योंकि पांच आरोपी जिनकी गिरफ्तारी अभी हो चुकी है, जिनमें से दो को एनकाउंटर में पैर में गोली लगी। आरोपी सरफराज और फहीम, इन दोनों के पैर में गोली लगी है और ये पहली तस्वीर है एनकाउंटर के बाद की जो इस वक्त आपके सामने है। मुख्य आरोपी है ये सरफराज, जिसको, जिसका नाम रिंकू भी है, इसके पैर में गोली लगी है जो तस्वीर में इस वक्त आपको नजर आ रहा है। और ये सब कुछ नेपाल बॉर्डर के पास हुआ है, क्योंकि पुलिस के मुताबिक नेपाल भागने की फिराक में सरफराज था, फहीम उसके साथ था और नेपाल सीमा से जुड़े हुए इलाकों में इसके बाद अलर्ट जारी कर दिया गया है। दोनों के पैर में गोली लगी है, कुल मिलाकर पांच की गिरफ्तारी हो चुकी है। ये इस वक्त अपडेट आया एडीजी लॉ एंड ऑर्डर की तरफ से और साथ ही CM Yogi को भी एनकाउंटर की पूरी जानकारी दे दी गई है। CM Yogi जो लगातार बहराइच मामले को लेकर अपनी नजर बनाए हुए थे, अधिकारियों के साथ जानकारी उनको साझा की जा रही थी। और रामगोपाल मिश्रा जिसको गोली मारी गई थी, जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई उसमें ऐसी बहुत सारी बातों का जिक्र था कि कितनी निर्ममता के साथ रामगोपाल मिश्रा की हत्या की गई।